नमस्कार दोस्तों, Gohil Sewing Machine की चैनल पे आपका स्वागत है। हमने आपको ये डाइसन मोटर का अनबॉक्सिंग दिखाया, उसके फीचर्स के बारे में दिखाया। आज हम आपको बताने वाले हैं इसमें क्या क्या एरर आ सकती है और उसका क्या सॉल्यूशन है या वो एरर क्यों आई हुई है, वो हम आपको आगे बताएंगे। तो सबसे पहले हम आपको बताएंगे ई आर जीरो वन जो कॉमन एरर है और वो एरर आपको आप अपने आप खुद ही सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए हम आपको एरर सॉल्यूशन बताते हैं। सबसे पहले ई आर जीरो वन, यहाँ पे आप देख रहे हैं, ये जो यहाँ पे एक लाइट चालू है, देखिए ये जो लाइट चालू है, अभी आप मोटर चालू करेंगे तो आपको ई आर जीरो वन का एरर आएगा। देखिए ई जीरो वन आ गया, आपके यहाँ से ई जीरो वन हटेगा नहीं। आपकी मोटर चल रही है परंतु आपको ई जीरो वन की एरर आ रही है। तो उसका सॉल्यूशन ये है कि यहाँ पे ये जो है वो नीडल पोजीशन की लाइट है। आपके मोटर में नीडल पोजीशन का सेंसर नहीं लगा है और आपने नीडल पोजीशन चालू कर दी है। अगर आप ये पी दबा के उसको बंद कर देंगे और मोटर चालू करेंगे तो आप ये नीचे नीचे लाइट चालू हो गई, दोनों लाइट बंद होनी जरूरी है, तो आपकी ये नॉर्मल मोड में मोटर आ जाएगी। देखिए अभी आपको ई जीरो वन की एरर नहीं आएगी। देखिए अगर आपने वापस एक पी बटन दबा दिया तो ऊपर की लाइट चालू होते ही ई जीरो वन की एरर आ जाएगी। जैसे ही आप लाइट बंद करोगे आपको ये नॉर्मल मोड पे आ जाएगा। तो ई जीरो वन की जो एरर है वो ऐसे कॉमन एरर है और ऐसे प्रॉब्लमेटिक भी नहीं है, परंतु वो E zero one error means के वो नीडल पोजीशन का सेंसर ढूंढ रहा है और उसको सेंसर नहीं मिल रहा है, इसके लिए वो ई जीरो वन आती है, तुरंत ही आ जाएगी ई जीरो वन। अब हम आपको बताएंगे E zero two. E zero two की एरर कब आएगी, इसके लिए हम आपको प्रैक्टिकल तो नहीं दिखा पाएंगे, पर आपको उसका प्रॉब्लम कहाँ पे होता है वो हम बताएंगे। इसके पीछे एक सॉकेट लगा है। सबसे पहले मोटर बंद कर दीजिए। चालू में कोई भी प्लग खोलना नहीं चाहिए, नहीं तो आपको करंट लगने का चांसेस रहता है। ये देखिए यहाँ पे जो पांच पिन दी गई है वो आपके फुट रेगुलेटर की है, और ये जो चार दी गई हुई है ये आपके मोटर को पावर देता है, और ये जो चार पांच पिन है ये आपके जो आप पैर दबाते हो क्लच को, क्लच फुट रेगुलेटर को पावर देता है। इसमें से कोई भी पिन लूज, ऊपर की पांच पिन में से कोई भी पिन को कनेक्शन न मिलने की वजह से आपको ई जीरो टू की एरर आएगी, ई जीरो टू। अभी हम आपको अभी हम आपको ई जीरो थ्री भी साथ में ही बताते हैं। ई जीरो थ्री कब होगा? जब ये कनेक्शन आपने मारा हुआ है और वो लूज है, ऐसे आपने रख दिया, आपको लगता है कि मैंने कनेक्शन किया हुआ है पर ये कनेक्शन हुआ नहीं है। अब मैं मोटर चालू करता हूँ। अब हम आपको मोटर चालू करके बताते हैं। ये जो कनेक्शन है देखिए, ये कनेक्शन आपका लूज होने की वजह से ये जो आपको एरर आ रही है। अब हम आपको उसको मोटर बंद कर दीजिए, तो हम सही टाइट करके बताते हैं। ये जो कनेक्शन है आपको उसको सही प्रेस करना है और ये आपको ये आपको यहाँ पे इंसुलेशन कवर भी चढ़ा देना है, नहीं तो कोई भी बच्चा यहाँ पे टच करेगा तो करंट लगने के चांसेस रहते हैं अगर लूज हुआ तो। अब हम आपको मोटर चालू करके वापस बताते हैं। ये आपकी मोटर चालू हो गई। ये देखिए, ई जीरो टू आपका कब आएगा? जब आपका फुट का कोई भी पिन लूज होगा तो, और ई जीरो थ्री तब आएगा जब आपका मोटर का कनेक्शन लूज होगा या वहाँ पे सॉकेट को कोई भी पिन में प्रॉब्लम होगी तो आपको ये एरर आने के चांसेस है। हमने आपको ई जीरो वन टू और थ्री के बारे बारे में बताया। अब हम आपको बताएंगे E zero four. E E zero four error तब आएगी जब आपकी मोटर में मोटर जाम हो रही हो या कोई भी इसकी इसके अंदर तीन डायोड आते हैं, इसमें से कोई भी एक डायोड में प्रॉब्लम हो तो आपके ई जीरो फोर की एरर आ सकती है। सबसे पहले आपको देखना है कि आपकी मशीन जाम नहीं हो गई है ना। मशीन जाम होने की वजह से मोटर ओवरलोड लेती है और आपका ई जीरो फोर या ई इलेवन ई इलेवन आपका एरर कोड आ सकता है। ई जीरो फाइव एरर जब आएगा तब आप जब आपके कार्ड में यहाँ पे जो सर्किट बोर्ड में प्रॉब्लम हो और उसके अंदर से उसके अंदर तीन से चार मॉस्फेट आते हैं, वो मॉस्फेट उड़ जाते हैं तो आपको ई जीरो फाइव की प्रॉब्लम आ सकती है। ई जीरो सिक्स की प्रॉब्लम भी आपके ये कंट्रोलर के अंदर कार्ड में प्रॉब्लम होने की वजह से ही आएंगे। वो हम आपको बताते हैं कि भाई ये कार्ड में कुछ भी प्रॉब्लम आए तो आपको ई जीरो सिक्स की एरर आ सकती है। अब हम आपको बताएंगे ई जीरो एट और E zero nine. E zero nine की एरर की वजह से आपकी मोटर चल नहीं पाएगी। ई जीरो नाइन जो एरर आती हो तो आपको जो पीछे के जो मोटर के कनेक्शन है उसमें वायर चेक चेक करने हैं, मोटर से या आपके कंट्रोलर में जो वायर जा रहे हैं वहाँ से कोई भी एक वायर में प्रॉब्लम होने की वजह से ई जीरो नाइन एरर भी आ सकती है। ई जीरो टेन जो एरर है E E zero ten error है। अगर आपके कंट्रोलर में ज़्यादा पावर आ रहा है, दो सौ तीस से ऊपर पावर जा रहा है, दो सौ अस्सी, दो सौ नब्बे, तो आपके आपकी मोटर अटक जाएगी और आपको ये ई ज़ीरो नाइन की एरर आएगी। अगर ई ज़ीरो नाइन की एरर आती है तो आपको वोल्टेज कितना है वो चेक करने के लिए आपको आगे बताया गया है हमने कि पी और एस दबाएंगे और सी ज़ीरो वन दबाएंगे तो आपको यहाँ पे रेगुलेटर आपको सॉरी ज़ीरो टू बताएंगे, तो आपको यहाँ पे वोल्टेज दिख, दिखेंगे। ये अभी जो वोल्टेज आ रहा है टू थर्टी सिक्स है। अगर आपके वोल्टेज हाई है तो आपकी मोटर चलेगी नहीं और आपको जो है ई ज़ीरो टेन की ई ई टेन की एरर आएगी। आपको ई आर टेन जो आपको एरर आने वाली है वो उसकी वजह से है। और आपको यू एल ओ लिखा होगा यहाँ पे, U L O. U L O का मतलब है कि आपके मोटर में लो वोल्टेज जा रहे हैं तो आपको यू एल ओ की एरर आएगी। अगर आपके दो सौ तीस से कम वोल्टेज है तो आपको ये यू एल ओ की एरर आ सकती है। तो हमने हो सके इतने एरर कोड्स आपके सामने रखे हुए हैं। हमारा वीडियो आपके कहीं ना कहीं काम लगेगा। तो हमारा वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करिएगा और हमारी चैनल को आगे हम बढ़ाए ऐसी आशा रखते हैं और आपके जो आप हमारे सब्सक्राइबर बनो वैसा हम इच्छा रखते हैं। तो हमारा वीडियो एंड तक देखने के लिए आपका धन्यवाद।